So that is a very important point.
मैं एक बात कह रहा हूं कि अब आपने बहुत सही बात कही। अभी मैं जो रिसर्च कर रहा था तो उसमें मैंने देखा, बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मुझे मिल गया। केटीआर इंटरव्यू कर रहा है बिल गेट्स को, केटीआर, और उनके पिताजी अभी यात्रा पर निकले हुए हैं कि अब की बार किसान की सरकार। अब ये जो गैंग है ये <laughs> तो आपने ठीक कहा कि ये सोरोस हिंदू फंडामेंटलिस्ट को भी फंड कर रहे होंगे, इस्लामिस्ट फंडामेंटलिस्ट को भी फंड कर रहे होंगे, क्रिश्चियन फंडामेंटलिस्ट को भी फंड कर रहे होंगे।
उनको तो करते ही है। यस यस,
अनविजिबल जो ये जो खालिस्तानी फोर्सेस जो हैं, या उधर रोहिंग्या का जो मामला है, या बॉर्डर जो इलाका है वहां जो फंडिंग का जो खेल है, बॉर्डर डिसबैलेंस के लिए जो चल रहा है गेम, वहां भी फंड कर रहे होंगे। क्योंकि ये लोग काम, इनको आपसे कोई मतलब नहीं है। ये तो खुलेआम कहते हैं कि आप और आपकी सोसाइटी से क्या लेना देना। वो एक बुडापेस्ट, एक हंगरी का न्यूज, एक यहूदी व्यक्ति को क्या लेना देना है आपसे, आपके सनातन धर्म से या आपके इस्लाम धर्म से या आपके क्रिश्चियन धर्म से, या आपके क्रिश्चियन से हो सकता है थोड़ा बहुत लेना देना
एग्जैक्टली। इनफैक्ट एक इंटरेस्टिंग बात बोलो, जो बुडापेस्ट की बात की, तो हिंदी में मैं बोलूंगा ये बूढ़ा एक पेस्ट है हमारे लिए, ये बूढ़ा एक पेस्ट है हमारे लिए। <laughs> ओके जी जी, बूढ़ा पेस्ट।
बेस्ट है ये। हाँ नहीं, लेकिन आप ये जानना चाहता हूं कि ये जो ट्रेडर है, ये 1992 में इनके ऊपर आरोप लगा कि बैंक ऑफ इंग्लैंड को इन्होंने बर्बाद कर दिया, तहस नहस कर दिया। वो वाकया मैं समझता हूं कि आप अगर सरल भाषा में जरा लोगों को बताएं कि कैसे इसने बर्बाद किया बैंक ऑफ इंग्लैंड को।
नहीं, एक्चुअली अशोक भाई, ईमानदारी से I have not got into that part of George Soros, the currency trading element. I mean, मैं जॉर्ज सोरोस को ज्यादा जो उसका सो कॉल्ड इंटरवेंशंस होते हैं in Libya, Syria, Belarus, Russia, वो मैं उसको ज्यादा फॉलो कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो लिबरल चोला पहनकर इंपीरियलिज्म को आगे बढ़ा रहे हैं ना, ये बहुत खतरनाक बात है। तो उसकी करेंसी ट्रेडिंग मलेशिया से लेकर जो आपने बैंक ऑफ इंग्लैंड की भी जिक्र की, उस पर I will have to do some more research and we'll have to prepare more, because this man Bill Gates is also trying to play God. ये जॉर्ज सोरोस का भी वही मामला है, और जो जिस प्रकार से अभी बिल गेट्स भारत में आके G20 में सब जो बोल रहा है, भारत की सरकार बहुत अच्छा काम करी वगैरह वगैरह, वो जो सब बातें आ रही है, तो ये जो अपने आप को गॉड मानने चले फिलैंथ्रोपिस्ट जो होते हैं आजकल, वो शब्द सुनकर ही मुझे डर लगता है भाई ये कौन सा नया फिलैंथ्रोपिस्ट आ गया, ये क्या और सेवा हमारी करने वाला है। Okay, but the point is, I again like to come back.
Firoz भाई, आपको हैरानी होगी, Delhi के दुर्धर्ष दिल्ली के दुर्धर्ष पत्रकार तो अभी भी कह रहे हैं कि बिल गेट्स तो इतना बढ़िया फिलैंथ्रोपिस्ट हैं और समाज को मदद करते हैं रिसर्च में, हेल्थ केयर में।
Yes,
अभी जो वो आने वाले हैं तो छोटे छोटे बच्चों को गोदी में उठा करके खेल रहे हैं। जॉर्ज सोरोस भी वही काम कर रहे हैं। एकाएक वो इकोनॉमिक रिफॉर्मर भी हो गए हैं, सोशल रिफॉर्मर भी हो गए। डेमोक्रेसी के लिए एकदम से उनके दिल में तड़प हो गई है। 92 साल में भी वो जहां उनको मौका मिलता है फटाक से दे देते हैं। ये जो हमारी पत्रकार बिरादरी है फिरोज भाई, वो कहाँ से फंड ले रही है? या उनकी अज्ञानता है या वो बिके हुए हैं?
I think it's a combination of both. अज्ञानता भी बहुत है। आप जैसे पत्रकार तो मैं 10 नाम नहीं दे सकता ये देश में जो ये सब इश्यूज को जानते हैं, समझते, पढ़ रहे हैं, वरना तो just वो रन ऑफ the मिल जैसे पत्रकार है। तो अज्ञानता का एक कॉम्बिनेशन है। और आजकल जो पूरा कॉर्पोरेट कल्चर मीडिया का बन चुका है कि अपने आप को बिकाओ, इसलिए बिल गेट्स आएगा, अच्छा बोलेंगे तो कुछ मिल जाएगा, वो वाला जो सिचुएशन है। तो it's a combination of both. Ignorance का भी बहुत बड़ा मसला है। और इसमें मैं और एक बात जोड़ूंगा कि एक्चुअली जो कल भी हमारी परसों भी बात हुई थी कि इनका एजेंडा बेसिकली ये है ग्लोबल केओस, और ग्लोबल केओस के माध्यम से ग्लोबल गवर्नमेंट। ओके, मतलब इसका नेशन स्टेट्स खत्म हो, nations are subverted to international laws and institutions, ये उनका पूरा एजेंडा है। इसलिए इस किस्म के कभी जॉर्ज सोरोस, कभी बिल गेट्स, इस किस्म के प्रतीक वो लोग बना के छोड़ते रहते हैं। और आप देख लीजिए भारत के बारे में तो उसने जो बोला अभी बोला, मगर उससे स्ट्रॉन्ग लफ्ज अगर उसने रशिया के बारे में क्या बोला उन्होंने, Russia's defeat in Ukraine will tumble down, finish the Russian empire. मतलब रशिया का जो डिफीट होगा यूक्रेन में, वो रशिया खत्म हो जाएगा, इसलिए वॉर करवाई गई है रशिया पे। ठीक है, 2011 में ईरान के बारे में क्या बोला था उन्होंने? उन्होंने कहा था कि 2012 तक ये और एक साल नहीं चलेगी ईरान की सरकार, वो गिर जाएगी। तो आज ईरान खड़ा है, संघर्ष कर रहा है। ईरान के हिजाब के साथ पे तो मैंने लिखा है, आपको पता भी है, वो एक अलग मुद्दा, एक सोशल सवाल है, उनका अंदरूनी मामला, मगर बहुत स्ट्रॉन्ग।
स्टेबलाइज तो कर रहा है वो, यही तो वो कह रहा है कि जो मनोवैज्ञानिक रूप से अगर आप प्रेडिक्ट कर लें, स्पेकुलेट कर लें तो बहुत आसान हो जाएगा आपको व्यापार करना। और वो व्यापार को पॉलिटिकल इकोनॉमी की तरफ लेके चले आता है जॉर्ज, बड़ी आसानी से। बहुत चतुर हैं, सुजान है, चतुर सुजान है।
जी जी एग्जैक्टली। मगर पॉइंट is के ये लोग की अपनी लिमिटेशंस है, इनको ज्यादा हम लोग मगर ये है बहुत चतुर और बहुत खतरनाक, क्योंकि वो डायरेक्टली आतंकवाद को फंड कर चुके हैं लिबिया और सीरिया में। वो लिबिया सीरिया में तो मैंने ऑन the ground situation देखा, मैं उन शहरों में गया हूँ जो बर्बाद हो चुके, मैं 500 मीटर दूर था आईसिस के चेक पॉइंट से। तो वो तो मैंने देखा है कि ये लोग किस किस्म के आतंकवादियों को, हथियारों को एडवांस वेपनरी देकर ये कर सकते हैं। इसलिए मुझे चिंता हो रही है कि पंजाब में जो खालिस्तान का सवाल जिस प्रकार से खड़ा हो रहा है, मगर उसके सामने अगर हम लोगों ने जो हिंदू राइट विंग है उसको डील नहीं किया, क्योंकि भाई साहब बात ऐसी कि असीमानंद का एफिडेविट और अभी बम्बई में एक यशवंत शिंदे करके आरएसएस का कार्यकर्ता है जो बोल रहा है कि भाई हमने जितने आतंकवादी हमले हुए वो आरएसएस से करवाए, मैं उस गिरोह का एलिमेंट हूं। ओके, तो आप डरा के, मतलब उसने बोला कि नफरत की एक सीमा है, अभी मैं और नफरत फैलाने के लिए तैयार नहीं हूं। तो आप नफरत सभी समाजों को फैलाओगे, सभी समाज नफरत से गिर जाएंगे, नफरत से।
लेकिन विनोद भाई, लेकिन।